Hello students, class 10th mathematics chapter surface areas and volumes. Okay, आज करते हैं कुछ और क्वेश्चन। NCERT book निकाल लीजिए। चलिए भाई, NCERT book में करेंगे एक्सरसाइज 13.3 क्वेश्चन नंबर 4। ठीक है, बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है, जूनियर क्लास में भी कई बार आ चुका है। A well of diameter 3 metre is dug 14 metre deep. Okay, तो हमने यहाँ पर क्या किया, वी डग अ वेल, हमने कुआँ खोदा है। ठीक है, फाइन। तो आप well, it is in a shape of a right circular cylinder. ठीक है, ये हमने कुआँ खोदा है and it is in a shape of a right circular cylinder. समझ गए ना, ये क्या है, कुआँ बनाया मैंने, है ना, ड्राइंग अच्छी नहीं है, ठीक है, राइट, इसलिए बार बार बता रहा हूँ। ओके, मैंने मैथमेटिकली बनाया है कि ये आपका वेल है, ये कुआँ है। ठीक है, अगर ये सिलेंड्रिकल फॉर्म में है तो इसका रेडियस होगा और इसकी हाइट भी होगी। ठीक है, फाइन। तो रेडियस यहाँ पर कितना है, थ्री बाई टू। कैसे पढ़े इसमें क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, a well of diameter 3 metre, तो डायमीटर कितना बता रहा है, 3 डायमीटर, तो डायमीटर का हाफ क्या होता है, रेडियस। ठीक है, ये सेंटर है, यहां से यहां तक का radius are, three by two, और इसकी डेप्थ, ठीक है, फाइन, डेप्थ, ठीक है, इसको हमने डेप्थ को एस से डिनोट, हाइट नहीं बोलेंगे बिकॉज हमने वेल क्या है नीचे खोदा है, तो हम लोग डेप्थ बोलेंगे। ठीक है, तो इसकी जो डेप्थ है वो कितनी है, 14 मीटर, राइट। तो अब हमने कुआँ खोदा, गड्ढा कर दिया पूरा, तो उसमें से क्या निकलेगी, उसमें से मड, मिट्टी, है ना, अर्थ निकलेगा, समझ गए आप, मिट्टी पत्थर वो सब कुछ निकलेगा। ठीक है, राइट। यहाँ से हमने पूरा खोद के बाहर निकाल लिया, राइट, वो मिट्टी पूरी, वो अर्थ पूरा हमने बाहर निकाल लिया, राइट, इतना पूरा। तो अगर मैं पूछना चाहूं कि भाई कितना बाहर निकाला, तो दैट मीन्स क्या निकालेंगे हम, इसका VOLUME। तो volume of earth taken out, समझ गए क्या, है ना। ये तो बिल्कुल नॉर्मल एक जमीन थी, हमने उसमें पूरा डग किया, ठीक है, right, and we taken out the earth out of it, है ना, उसमें से पूरा गड्ढा करने के लिए हमें पूरा मट्टी पत्थर सब बाहर निकालना पड़ेगा। तो कितना बाहर निकला, कितना बाहर निकला, जितना इसका VOLUME। तो VOLUME का फॉर्मूला क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच। तो इतना हमने अर्थ बाहर निकाला। ओके, पढ़ते हैं क्वेश्चन।
ओके, <clears throat> स्टार्टिंग से, a well of diameter 3 meter is dug 14 meter deep. The earth taken out of it has been spread evenly all around it in the shape of a circular ring of width 4 meter to form an embankment. ठीक है, अब क्या किया, इसमें से हमने मट्टी निकाली, ठीक है, राइट, और उस मट्टी से हमने क्या किया, इस वेल के हर तरफ बाउंड्री बना दी। समझ रहे हैं आप? ठीक है भाई, ये वाला पोर्शन पूरा जमीन है, ओके, दिस इज अर्थ, ठीक है, यहाँ पे ग्रास उगी हुई है, है ना, ये अर्थ है और हमने उसके बीच में गड्ढा कर दिया। अब क्या होगा, कभी अंधेरा होगा, है ना, और अगर हमने इसके आसपास ऐसे बाउंड्री नहीं बनाई तो कोई भी इसमें गिर जाएगा, कोई इंसान गिर सकता है, ठीक है, राइट, एनी एनिमल, ठीक है, राइट, फाइन, वो इसमें गिर जाएगा, मर जाएगा, ठीक है, फाइन, तो लॉस ऑफ लाइफ होगा यहाँ पर। इसके अलावा पानी भी खराब हो जाएगा, पास में आ रही है। तो इसलिए डिसाइड किया गया इसके हर तरफ हम एक बाउंड्री बना देंगे रिंग शेप में। किससे बनाएँगे, अलग से मटेरियल लाने की जरूरत ही नहीं है, जो इसमें से हमने बाहर निकाला है, पत्थर मिट्टी वो सब कुछ बाहर निकाला है, उसी से हम लोग क्या करेंगे, इसके हर तरफ एक सर्कुलर बाउंड्री बना देंगे, that is called as embankment. ठीक है, समझ गए ना, आपने देखा भी होगा ना, है ना, बुक्स में भी देखते होंगे, कुआँ तो होता है पर उसके चारों तरफ हम इस तरह से एक बाउंड्री बना देते हैं ताकि उसमें कोई गिरे नहीं, राइट। तो एम्बैंकमेंट हमें यहां पर बनाना है, किससे बनाना है, जितना मड इसमें से निकला है उसी से बनाना है। तो एम्बैंकमेंट कुछ इस तरह से दिखेगा, है ना, ये अर्थ, समझ रहे हैं, ये अर्थ है, ठीक है, और ये वेल है, और ये हमने एम्बैंकमेंट बना दिया पूरा, ठीक है, फाइन। जो ये जो कुआँ है वो यहां से शुरू हो रहा है, ठीक है, इस जगह से शुरू हो रहा है, फाइन, ओके, इतने पोर्शन में, समझ रहे हैं ना मेरी बात, ठीक है। और ये हमने क्या बनाया, पूरा एम्बैंकमेंट मट्टी से पूरा बना दिया, ठीक है। और जितना वेल है, ठीक है, उतना एरिया तो खाली छोड़ना पड़ेगा ना, वरना पानी कैसे निकालेंगे, ओके। तो यहाँ पर बीच में पूरा का पूरा खाली है, ठीक है, और ये वाला पोर्शन किसका है, पूरा एम्बैंकमेंट का है, ओके। तो अब ये जो एम्बैंकमेंट है, ठीक है, ये किससे बना हुआ है, इसमें से हमने जो अर्थ निकाला, मड, ठीक है, राइट, स्टोन जो भी आ रहा है इसमें से जो निकाला हमने, जो भी यहां पर आया उसमें से निकाला, उससे हमने क्या किया, एम्बैंकमेंट, मतलब इसके चारों तरफ एक, ठीक है, फाइन, सर्कुलर में हमने एक बाउंड्री बना दी, ओके, और इस तरह से बनाई, है ना, इसके हर तरफ बाउंड्री बनानी है पर बीच वाला पोर्शन खाली छोड़ना है, समझ पा रहे? ठीक है, राइट, फाइन। तो बीच वाला पोर्शन ये पूरा खाली है, ओके फाइन। और इसके हर तरफ हमने क्या किया, एम्बैंकमेंट बनाया और उसके लिए हमने इसमें से जो मड निकाला वो यूज करके बनाया। ओके, चलिए अब इस एम्बैंकमेंट को डिस्कस करते हैं। ठीक है, बोल रहे हैं ये जो एम्बैंकमेंट है इसकी जो विड्थ है, इसकी विड्थ कितनी है, 4 मीटर्स। ये विड्थ है 4 मीटर्स। जो अंदर एक रिंग बन रही है, देखो ये अंदर एक सर्कल बन रहा है, बाहर एक सर्कल बन रहा है, तो अंदर वाले का रेडियस क्या होगा, वही होगा जो वेल का रेडियस है, जो कुएँ का रेडियस है, बिकॉज अंदर वाला पोर्शन हमने खाली छोड़ा हुआ है, तो वही रेडियस होगा, इंटरनल रेडियस 3/2। तो फिर बाहर वाला जो है इसका रेडियस क्या हो जाएगा, तो आप देखो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स है, मतलब ये वाला सर्कल और ये वाला सर्कल, दोनों का सेंटर क्या है, सेम। तो अंदर वाला रेडियस आर, विड्थ कितनी है 4, तो दैट मीन्स जो बाहर वाला सर्कल है इसका रेडियस क्या हो जाएगा, आर प्लस 4। तो आर कितना है, 3/2 प्लस 4। समझ गए क्या? ठीक है, हम रिंग पढ़ते हुए आ रहे हैं, है ना, राइट। तो एक तरह से रिंग ही तो बन रहा है ये, है ना। तो inter, internal circle and external circle, तो इसका रेडियस प्लस थिकनेस, तो 3/2 प्लस आर, दैट इज 4। LCM <clears throat> ले लेते हैं, 8, 8 प्लस 3, 11/2, ठीक है, राइट। तो ये क्या हो गया यहाँ पर, एक्सटर्नल रेडियस हो गया। ओके, इतनी बात समझ में आ गई क्या? चलिए अब आप इस एम्बैंकमेंट पे कॉन्सेंट्रेट करें। इस एम्बैंकमेंट को मैंने यहां पर बना दिया, <clears throat> तो मैं बोल सकता हूं embankment is in the shape of a hollow cylinder. ठीक है, राइट। एक होलो सिलेंडर का शेप आ रहा है ना, देखो एम्बैंकमेंट का। ओके, ये बीच वाला पोर्शन क्या है, खाली है पूरा, और इतने एरिया क्या है, इसमें पूरा मड यूज हो रहा है। कौन सा मड, मड जो यहां से निकाला था उससे हमने पूरा एम्बैंकमेंट बनाया। ठीक है, ये पूरा एम्बैंकमेंट, ठीक है, राइट, उससे बना हुआ है। ठीक है, फाइन। और बीच वाला पोर्शन क्या है इसमें, खाली। ठीक है जी, पास में आ रही है। तो अब ये जो एम्बैंकमेंट है, राइट, ये जो होलो सिलेंडर है, इस होलो सिलेंडर का VOLUME क्या होगा? तो होलो सिलेंडर का VOLUME मैंने समझाया आपको बेसिक्स में, उसमें आप दोबारा देखिएगा। होलो सिलेंडर का VOLUME, VOLUME मतलब, VOLUME का मतलब यहां पर हो जाएगा वेट। VOLUME की, आ, VOLUME हम लोग दो जगह यूज करते हैं, एक जगह जहां पर कैपेसिटी निकालना हो, और एक जगह जहाँ पर वेट निकालना हो। बात में आ रही? कैपेसिटी मतलब सपोज पता चला ये बाउल है, हेमिस्फेरिकल बाउल है, इसमें कितना पानी भर सकते हैं, तो क्या निकालेंगे? VOLUME। पर यहाँ तो कुछ भर ही नहीं सकते ना, यहाँ तो अंदर से पूरा क्या खाली है। तो यहाँ पर VOLUME निकालने का मतलब ये है कि ये जो यहाँ पर शेप आपके सामने है इसका वेट निकालना है, ठीक है, राइट, फाइन, इसका मास निकालना है, ओके फाइन। तो पूरा वेट कौन से एरिया में है? इसी एरिया में है, ओके। तो कैसे निकालेंगे? होलो सिलेंडर की फॉर्म में है जिसमें इस तरह का शेप होता है और अंदर खाली है, इतना पोर्शन क्यों खाली छोड़ा हुआ है? ताकि हम लोग पानी निकाल सकें, है ना। तो ये एम्बैंकमेंट है, उसी को मैंने यहाँ पर बना दिया। आई होप मैं डिस्कस कर पा रहा हूँ और समझा पा रहा हूँ आपको अच्छे से, ठीक है। अब आप देखो कैसे निकालेंगे, है ना। तो इसमें हमने क्या किया, VOLUME ऑफ एम्बैंकमेंट, एम्बैंकमेंट का VOLUME, VOLUME का मतलब मास, मतलब कितनी मट्टी यूज हो रही है इसमें, पाई आर स्क्वायर एच, मतलब हमने जो बाहर वाला जो सिलेंडर बन रहा है, बाहर वाला सिलेंडर, इसका VOLUME निकाला, बाहर वाले सिलेंडर का VOLUME। हाइट हमने क्या मान ली यहाँ पर, एच डैश, ये आप लिख देना अलग से, let the height of the embankment is H dash, ठीक है। तो बाहर वाले सिलेंडर का VOLUME, तो अगर मैं जैसे अगर मैं सिलेंडर का VOLUME निकालता हूँ, ठीक है, राइट, फाइन, तो ये पूरा VOLUME काउंट हो जाएगा, ठीक है, राइट, बात में आ रही है, ये पूरा VOLUME, इस पूरे का VOLUME आ जाएगा, ओके। तो पाई आर स्क्वायर एच डैश, आर मैंने कैपिटल वाला लिया है, मतलब मैं बाहर वाले सर्कल की बात कर रहा हूँ, बाहर वाले सर्कल, ठीक है, राइट, बाहर वाले सर्कल की बात कर रहे हैं। तो बाहर वाले सिलेंडर का VOLUME निकला है, उसमें से क्या माइनस कर दिया, अंदर वाला माइनस कर दिया। क्यों? अंदर वाला तो खाली है ना, एम्प्टी है। VOLUME का मतलब मास, तो हमने बाहर वाला सिलेंडर माइनस अंदर वाला सिलेंडर, समझ रहे हैं? जब मैंने बाहर वाला सिलेंडर निकाला तो वो पूरे का वेट काउंट करेगा, मानेगा इस पूरे का VOLUME, पर इसमें से जो अंदर वाला पोर्शन है, समझ रहे हैं, ये जो अंदर वाला पोर्शन है ये तो खाली है, इस जगह तो कुछ है ही नहीं, तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस, क्योंकि वेट तो पूरा इसी एरिया में है, इस एरिया में तो है ही नहीं वेट। तो पूरे का VOLUME माइनस अंदर वाले का VOLUME, तो वही हमने किया कि VOLUME of external cylinder minus VOLUME of internal cylinder.
राइट। इसमें से हमने पाई और एच डैश कॉमन ले लिया, तो ऐसे लिखेंगे, और वैसे हम इसको इस तरह से लिखते हैं, एच को पीछे लिख देते हैं, इस तरह से लिख देते हैं। तो ये मैंने बहुत अच्छे से बताया आपको VOLUME OF HOLLOW CYLINDER में, इसलिए मैंने सीधा लिख दिया embankment is in the shape of a hollow cylinder. समझ गए ना? तो सीधा फॉर्मूला था ये वाला। ओके, कॉमन लेना भी समझ गए। तो ये क्या है, VOLUME OF EXTERNAL CYLINDER minus VOLUME OF INTERNAL CYLINDER। दोनों में से पाई और एच डैश कॉमन ले लिया, मल्टीप्लाई हो रहा है तो आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है, तो हमने इसको पीछे लिख दिया H dash. Okay, I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। ओके, इसको रब कर देते हैं। अब आप देखो, मैं यहां पर कुछ लिखना चाह रहा हूं। Okay, VOLUME OF EARTH taken out equals to VOLUME OF EMBANKMENT। क्या ऐसा लिख सकते हैं क्या? ठीक है, VOLUME OF EARTH taken out equals to VOLUME OF EMBANKMENT, मतलब यहां से जितनी भी मट्टी निकाली, जितनी भी यहां से निकाली, ठीक है, राइट, उसको एज इट इज बिना वेस्ट किए उससे पूरा का पूरा क्या बना दिया, एम्बैंकमेंट बना दिया। तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि VOLUME OF EARTH taken out equals to VOLUME OF EMBANKMENT? क्या हम ऐसा बोल सकते हैं? आंसर इज यस, क्योंकि आप देखो यहां से जो मट्टी निकाली है उसी से तो ये बनाया है, तो दैट मीन्स इसका VOLUME और यहां से जो आपने अर्थ निकाला दोनों का VOLUME क्या होगा, सेम। तो मैंने वही लिखा है, देखो VOLUME OF EARTH taken out equals to VOLUME OF EMBANKMENT, ठीक है, फाइन। तो VOLUME OF EARTH taken out कितना है, ये रहा pi R square H. VOLUME OF EMBANKMENT pi R square minus R square into H dash. Pi से पाई दोनों तरफ कैंसिल, ठीक है, राइट। अब आपके पास वैल्यूज हैं, क्या-क्या वैल्यूज हैं आपके पास, स्मॉल आर है, यहां पर आ जाएगा, ठीक है, राइट, लिख दूं three by two whole square. आपके पास एच है कितना, 14। आपके पास यहां पर कैपिटल आर है इलेवन बाय टू।
ठीक है, स्क्वायर, फिर small r three by two square, और निकालना क्या है अपने को, एच डैश, ठीक है, फाइन। तो इसको कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं ना, फाइन। अब आप देखो इसको आप सॉल्व कर रहे हैं, जितना आप रिड्यूस कर सकते हैं कर लें, ये a plus B A minus B करके भी कर सकते हो, ठीक है, फाइन। तो इसको आप सॉल्व करिएगा, ट्रांसपोजिशन करिएगा, तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, एच डैश की, ठीक है। तो इसको पॉज करके सॉल्व करो, उसके बाद आगे वीडियो दोबारा प्ले करना, ठीक है, करिए इसको। चलिए आपने इसको कर लिया होगा, ओके फाइन। तो इसके साथ जो भी homework आएगा उसको आप ज़रूर करिएगा। आज हम यही क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ओके। नेक्स्ट क्लास में एक और क्वेश्चन करेंगे, ओके फाइन। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और सबसे इम्पॉर्टेंट अपना ध्यान रखें। बाय।